प्रभातगाबर.com विश्वास वही रवतार नहीं फैसले पर नाराजगी जताई है बाद में विवाद बरता देख मस्जित को दोबारा सफेद रंग से रंगने का आदेश दिया गया दरसल वारानसी विकास प्रादीकरल काशी विश्वनात कॉरिडोर के उधगाटन को देखते हुए तैयारियां कर रहा है बुला नाला इलाके में सडख किनारे एक मसजिद को सपेद से रातो रात गेरुए रंग से रंग दिया गया इससे मसजिद से जुड़े लोगों ने नाराजगी जताई सबसे पहले मसाजीर को बताना चाहिए था और रात और रात को ने किया और किस एरिया में सबसे पहले यही टार्गेट गया गया इससे मेसेज जो गया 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 बश्या मुमन मस्जीद का कलर आपके क्या होता है कि मौकीदों में ज्यादा तरवाइट होता है और बहुत बहुत बीक्तर लेते हैं तो उसे परक नहीं परता है बात करें आपने किससे विरोध किया था इस चीज़ का मैंने सुनिल इसे कहा का कर पाला का दिकारी तो आपने नाराज्गी जाहिर की थी आपके कोई परभीशन अमिर जी कहां तक का जिवच मीला एक काम करने का तो यह मस्ज़ित का जो कलर आपने गेरूआ करादिका ता या क्या करवा रहे हैं किसके आदेश से कर वा data विवाद पढ़ता देख प्रशासन बैक फुट पर आ गया और मस्जित को दोबारा सफेद रंग से रंगवा दिया गया इस मसले पर प्राधी करल ने सपाई दी कि सभी इमारतों में एक रूपता लाने के मकसद से एक रंग से रंगने का फैसला लिया गया काशी धार्मिक सहिशुड़ता की सीख देने वाली नगरी है गेरुआ रंग वारारसी की थीन पर है जब हमने इस मामले पर लोगों से बात की तो लोगों ने बताया कि वारारसी वाकई में गंगा जमनी की तहजीब वाली नगरी है प्रभादकाबर.com विश्वास वही रवतार नई